ग्रान अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर्मेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशिफल यह राशिफले 20 अगस्त 2022 शनिवार का दिन है भादरपद महा के कुर्ष्ण पक्ष की नौमी तिथी है इस दिन गोगा नौमी का परवर रहेगा तथा इस दिन नंद महोत्सो मनाए जाएगा रोहनी नामक नक्षत्र होगा तथा चंद्रमा जोकी अपनी उच्च राशी वरशब में विराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूरदिशा में रहेंगे इसलिए पूरदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पूरदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो अद्रक खाकर के यात्रा आरंब कर सकते ही राहुकाल जोकी सुबह नो बजी से शुरू हो करके दस बच के तीस मिनेट तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मैंगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथ्वा केलेंडर के नुसार कर सकते ही क्योंकि राहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी सिंग रासी में वहीं चंदरमा ब्रशब राशी में, मंगल गरह ब्रशब राशी में, बुद्ध गरह सिंग राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जो किमीन राशी में, शुक्र गरह करक राशी में, शनी डेव मकर राशी में, राहु गरह मेंस राशी में तथा केतु गरह तुला राशी मे विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश व्रसप करक कन्याव रश्चिक एवं मकर ये पांच राशियां सबसे अधिक भागिशाली रेने वाली है करिक्षत्र में इनको एक नई उपलब्धी प्राप्त हो सकती है धनलाप के सांसाथ मान संबान पद प्र राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी भरा राशी वालों का दिन इक राशी फिल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतर तक दिरू देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिए तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्धी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भरुपूर सद उप्योग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भव तथा मित्रों से वेचारिक मध्वेद उत्पन हो सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक नो होगा भगिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियों के परती आपका रुजान बढ़ेगा राजनितिक संपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए वाहन के खर यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक पांच होगा भगिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरि लेकिन कोई भी कार्य भाउकता वश बिल्कुल न करे बुद्धि मत्ता तथा चतुराई से आपको प्रत्य कारी करना चाहिए और उपाई के रोप में गणेश जी को कोई भी मीठी वस्तु चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक नो ह लोगी तथा नई उपलब्दी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हतियार डाल देंगे कोई भी महत्यपूर्ण काम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करें जरासी चूक आपके लिए गरासी की घर के बदलाव अथवा नवीनी करन संबंदी योजनाओं तयार होगी इन योजनाओं को कारी रूप देने में आपको जो है अधिक समय वितित होगा अर्थिक स्थिती बहतर रखने के लिए बजट बनाकर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए व्यक्ति से आप फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोड केज अस्वा प्रापर्टी से संबंदित रुके हुए काम आपके आपके पक्ष में हो जैसे आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी रिस्तदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी वा सूजबूच की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधान बरते छोटी सी गलती से बहुत अधिक धन हानी हो सकती है बहतर होगा कि इन गतिविधियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी या हरी गांस खिल जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबू तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा में अंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तधारों की आबा जाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरभाही की वज़े स किसी नजदी की रिष्टेदारों के साथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं इसलिए बहुत अधिक चोकरना रहने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलह को नजर अंदास न करे उपाई के रूप में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए सांथी समाज में आपका मान सम्मान तथा रुतबा भी बढ़ने वाला है इस समय अपने लक्ष के प्रती आप पूर्ण रुप से एकागर चित तथा गंभीर रहे सफलता आपका अवश्य ही प्राप्त होगी वहन खरीदने की योजना यदि आप बना रहें तो कुछ समय के लिए रोक करके रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप देवी जी को सिंदूर चणाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की आपको श सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ति विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन नहो सकता है ध्यान रखे सावधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की साहिता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करने से आपको मानशिक शान्ती अनुभव होगी और पड़ाई के लिए जो बच्चे महनक कर रहे हैं उनको मनोवांचित परिणाम की प्राप्ती होगी जिससे उनका होसला और आत्मेश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आ अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके मनोबल तथा आत्मेश्वास को बढ़ाएंगे सामाजिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी आपको उपलबधियां प्राप्त होगी सुम्मितव आदर्श बना करके रखना अति आवश यदि आप लगन तथा एकाग रिचित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कार्य से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपक आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय वितीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारि आपका आसमानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपायत अथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं हमारे इस ज्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजे आपको रापके पूरे परिवार को सादर जैसी क्रश्न सादर धन्यवाद